नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है the height of the Mount Everest is 8848 metre. जो माउंट एवरेस्ट की हाइट है वो 8848 मीटर है। Write it in standard form, तो हमें स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। तो देखिए हाइट ऑफ माउंट एवरेस्ट दे रखी है, माउंट एवरेस्ट कितनी दे रखी है, दैट इज 8848 मीटर दे रखी है। अब इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखनी है। स्टैंडर्ड फॉर्म मैंने बताया था पहली डिजिट लेफ्ट हैंड साइड पे पहली डिजिट छोड़ के पॉइंट लगाना और बाकी वैल्यूज़ को एज इट इज़ छोड़ देना और उसमें 10 की मल्टीप्लाई कर देना। उतनी मल्टीप्लाई करना, उतनी 10 की पावर होना जितनी डिजिट पॉइंट शिफ्ट किया है, राइट। अब पॉइंट कहाँ है, इसमें कोई पॉइंट नहीं है, तो दैट मीन्स लास्ट में पॉइंट मानेंगे। इसको हम क्या मान सकते हैं, 8848.0 मीटर मान सकते हैं। अब हमें ये पॉइंट यहाँ से यहाँ शिफ्ट करना है, राइट। तो 8.848, राइट, तीन डिजिट शिफ्ट हो गया पॉइंट, 1 2 3 डिजिट, उतनी ही 10 की पावर से मल्टीप्लाई कर देंगे मीटर। ये आ गई हमारी स्टैंडर्ड फॉर्म जो कि हाइट है हमारी माउंट एवरेस्ट की। Let's do second part now. Second part में कह रहा है the speed of the light is 3 के आगे 3 3 6 7 8, 8 जीरोस लिखे हुए हैं, 3 के आगे 8 जीरोस मीटर पर सेकेंड है। Express it in standard form, और हमें स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखनी है। तो स्पीड ऑफ लाइट दे रखी है, स्पीड ऑफ लाइट जो कितनी दे रखी है, 3 के आगे 8 zeros, 1 2 3 4 5 6 7 8 metre per second. अब इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है, तो स्टैंडर्ड फॉर्म में क्या लिख सकते हैं, 3 इंटू 10 की पावर, कितनी जीरोज हैं उतनी ही 10 की पावर हो जाएगी। और हमें पता है स्टैंडर्ड फॉर्म में फर्स्ट वैल्यू के बाद पॉइंट लगता है। तो देखिए पहले मैं 10 की पावर लिख रही हूँ, 1 2 3 4 5 6 7 8 जीरोज थी, तो 10 की पावर 8 हो गई मीटर पर सेकेंड। अब देखिए 3 के बाद कोई डिजिट नहीं है, 0 के अलावा कोई डिजिट नहीं थी, तो बस उस इसलिए पॉइंट भी कहीं शिफ्ट नहीं होगा। तो that's why this is the answer. Let's do third part now. Third part में कह रहा है the distance from the earth to the sun, earth से सन तक का डिस्टेंस दे रखा है हमें 1496 और उसके आगे 33678 जीरोस दे रखी हैं मीटर। इतना हमारा अर्थ से सन तक का डिस्टेंस है, right. Write it in standard form, और हमें स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है। तो distance from Earth to sun, sun तक का डिस्टेंस दे रखा है कितना, दैट इज 1496, और आगे कितनी जीरोस, 8 जीरोस, 1 2 3 4 5 6 7 8 मीटर इतना दे रखा है। तो हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने से पहले क्या लिख सकते हैं, 1496 इंटू 10 की पावर 8 लिख सकते हैं मीटर। अब हमें पॉइंट में लगाना है इसमें स्टैंडर्ड फॉर्म को बनाने के लिए। अब इसको क्या लिख सकते हैं, 1496.0 भी लिख सकते हैं, इंटू 10 की पावर 8 मीटर लिख सकते हैं। ये हमने लास्ट क्वेश्चंस में देखा था। अब हमें पॉइंट यहाँ से 1 और 4 के बीच में लाना है, तो 1.496, तो पॉइंट का कितनी डिजिट शिफ्ट हुआ है, 3 डिजिट शिफ्ट हुआ है, तो इंटू 10 की पावर 3 इंटू 10 की पावर 8 मीटर। तो अब हम इसको क्या लिख देंगे, 1.496 इंटू 10 की पावर, देखिए ये 3 है ये 8 है, तो 3 प्लस 8 मीटर। तो और क्या आ सकता है, इसको आगे सॉल्व करेंगे, 1.496 इंटू 10 की power 8 plus 3 is 11 metre is the answer. Let's do next question now.